नमस्कार दोस्तों, मैं अभिनव श्रीवास्तव आपके अपने चैनल इंग्लिश डोज विद अभी में आप सभी का स्वागत करता हूं। मित्रों, आज का टॉपिक मैं आपके लिए लेकर के आया हूं UP Census 2011, मतलब उत्तर प्रदेश जनगणना 2011 से संबंधित आज प्रश्नों और उससे पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। मित्रों, मैं पहले आपको एक एक पॉइंट को अच्छे से समझाऊंगा और उसके बाद मैं आपके लिए एक विशेष श्रृंखला लेकर के आया हूं प्रश्नों की, जो कि अलग-अलग प्रकार के एग्जामिनेशंस आपके UPPCS, LOWER PCS या अन्य एग्जामिनेशंस से संबंधित प्रश्नों का पूरा एक कलेक्शन है, जो कि पूछे भी जा चुके हैं और भविष्य में भी उनसे पूछे जाने की संभावना है। तो मित्रों, आइए शुरू करते हैं आज के अपने इस वीडियो को। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से करें और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। आइए मित्रों, शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। दोस्तों, यदि बात करूं सबसे पहले थोड़ा सा मैं आपको समझाने की उत्तर प्रदेश के बारे में, तो मैं आपको बताऊंगा कि भारत की स्वतंत्रता से पूर्व दोस्तों उत्तर प्रदेश का जो पुराना नाम था दोस्तों वो आपका संयुक्त प्रांत था, संयुक्त प्रांत था दोस्तों। और ये कब तक रहा दोस्तों आपका, तो ये आपका 1 अप्रैल उन्नीस सौ दोस्तों सैंतीस तक ये रहा। अब बात करें कि 1950 से दोस्तों इस संयुक्त प्रांत का नाम बदल कर के ही उत्तर प्रदेश रख दिया गया और तभी से दोस्तों हम लोग उत्तर प्रदेश के नाम से अपने प्रदेश को जानते हैं। दोस्तों, यदि बात करें उत्तर प्रदेश दिवस की, एक प्रश्न बनने की संभावना ये रहती है तो दोस्तों 24 जनवरी, मतलब 24 जनवरी 1950 को ही दोस्तों इसका नाम बदला गया था। इसी वजह से 24 जनवरी को दोस्तों उत्तर प्रदेश दिवस आपका मनाया जाता है। अब ये तो एक आम सी जानकारी है कि इसकी राजधानी लखनऊ, और दोस्तों यदि बात करें इसके, इसके मुख्यमंत्री की, तो यहाँ पर श्री आदित्य योगी आदित्यनाथ जी इसके मुख्यमंत्री हैं। अब आते हैं दोस्तों, क्योंकि आज का टॉपिक हमारा जनगणना से संबंधित है, तो सबसे पहली बात जहाँ से प्रश्न बहुत ज़्यादा बनते हैं, मैं उन विशेष बिंदुओं को आपकी ओर लेके चलता हूँ। दोस्तों पहली बात समझिए, यहाँ मैंने हाईलाइट भी कर दिया है, आप देख सकते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपके सामने ये बन सकता है कि भारत में पहली जनगणना दोस्तों कब हुई थी, तो याद रखिए कि भारत में जो पहली जनगणना हुई वो 1872 में हुई थी दोस्तों। तो इस वजह से याद रखिए कि अगर आपसे ये प्रश्न बने कि भारत में पहली जनगणना कब हुई तो 1872 में। यदि आपसे ये पूछता है कि अगर विधिवत या ऑफिशियली जो है जब पहली बार जनगणना की गई तो दोस्तों वो कब की गई थी, तो वो दोस्तों आपकी अट्ठारह सौ दोस्तों इक्यासी में की गई थी। और एक बात दोस्तों कि जनगणना के जन्मदाता, भारत में जनगणना के जन्मदाता किसको कहा जाता है, तो दोस्तों, तो दोस्तों आपके रिपन को, लॉर्ड रिपन को दोस्तों भारत में जनगणना का जनक कहा जाता है। अब आते हैं दोस्तों आगे मेन मेन पॉइंट की ओर पर बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, दूसरी बात कि जनगणना प्रत्येक 10 वर्ष पर होती है। यदि बात करें दोस्तों 2011 की जनगणना की, तो मैं आपको बता दूं कि उस समय राज्य में इकहत्तर जिले थे, 312 तहसीलें, 648 वैधानिक नगर और दो सौ सड़सठ जनगणना नगरों और आपके एक लाख छः हज़ार सात सौ चौहत्तर दोस्तों आपके गांव थे। जो और एक सबसे महत्वपूर्ण दोस्तों जो सूचना कि 2011 की जो जनगणना थी दोस्तों, वो आपकी पंद्रहवीं जनगणना दोस्तों थी। जी, आपकी पंद्रहवीं जनगणना थी दोस्तों, जिसके अंतिम आंकड़े दोस्तों आपके इकतीस मार्च इकतीस मार्च 2011 को दोस्तों दिए गए थे। तो ये हो गई महत्वपूर्ण जानकारी। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अंतिम जो है जो आंकड़े दो वर्ष तक जो है लगभग दो वर्ष के बाद में एक माह और उसका हो गया था। उसके बाद में दोस्तों 30 अप्रैल 2013 को फिर से दोस्तों उसके अंतिम आंकड़े एक बार फिर से घोषित किए गए थे। और अगर राज्य स्तर की दोस्तों बात करें अंतिम आंकड़ों की, तो उनतीस मई 2013 को ये घोषित किए गए थे। तो दोस्तों आज मैं आपको पूरी रिपोर्ट से अवगत कराऊंगा। तो आइए, ये तो एक सामान्य सी जानकारी हो गई, लेकिन यहाँ से प्रश्न महत्वपूर्ण जो प्रश्न बनने थे वो मैंने बताए। पहली जनगणना अठारह सौ बहत्तर में, अगर विधिवत रूप से पूछी जाए अठारह सौ इक्यासी में। जनक दोस्तों जनगणना का भारत में लॉर्ड रिपन थे। कब की जाए, कितने वर्ष के बाद, दस वर्ष के अंतराल के बाद। ठीक है दोस्तों, और किस नंबर की जनगणना थी दोस्तों, पंद्रहवीं जनगणना थी। ये मेन मेन पॉइंट हो गए, आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगले बात पर कि क्या है हमारा अगला बिंदु। अगला बिंदु दोस्तों मैं आपको अवगत कराऊंगा। मैंने दोस्तों बहुत ही कम शब्दों में आपको पूरी जनगणना का निचोड़ आपके सामने रखने की कोशिश की, और यदि अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करते हुए शेयर करिएगा। आइए दोस्तों बात करते हैं। दोस्तों यदि हम बात करें तो सबसे पहली बात याद रखिए कि भारत में, भारत का जो उत्तर प्रदेश राज्य है जनसंख्या के हिसाब से दोस्तों पहला स्थान रखता है। अब दोस्तों मैं आपको एक महत्वपूर्ण बात बताऊं, क्या है महत्वपूर्ण बात, तो वो भी आप समझ लीजिए कि दोस्तों दुनिया में सिर्फ चार ऐसे देश हैं, यदि भारत को मिला लिया जाए तब चार देश ऐसे बनते हैं कि जिनकी जनसंख्या उत्तर प्रदेश से ज़्यादा है दोस्तों, और कोई भी देश उत्तर प्रदेश से ज़्यादा संख्या नहीं रखता है दोस्तों। अब बात करें दोस्तों यहाँ पर महत्वपूर्ण बिंदु की, अगर बात करें कि कुल जनसंख्या दोस्तों कितनी थी दोस्तों प्रदेश की, तो दोस्तों अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की जनसंख्या कुल कितनी थी, तो आपकी ये आप डेटा यहाँ पर देख सकते हैं, आपके सामने लिखा हुआ है कि उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस दोस्तों ये आपकी थी कुल जनसंख्या प्रदेश की। और अगर प्रश्न बनता दोस्तों क्या है, प्रश्न ये बनता है कि उत्तर प्रदेश की जनसंख्या अपने देश की मतलब भारत देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है, तो दोस्तों सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत दोस्तों ये आपका डेटा इम्पॉर्टेंट है।
अब बात करें कि कुल पुरुष जनसंख्या दोस्तों उसका प्रतिशत कितना था, तो ये डेटा आपके सामने है। अगर हम कुल महिला की बात करें तो ये आपके सामने है। दोस्तों प्रतिशत जरूर याद रखिए, क्योंकि प्रश्न जनसंख्या के डेटा जो नंबर से ना पूछ करके उससे आपके परसेंटेज में पूछा जाता है, इसलिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब दोस्तों बात करें कि कुल ग्रामीण जनसंख्या के अगर हिसाब से देखें, ये पॉइंट देखिए, देखिए दोस्तों हाईलाइटेड पॉइंट है कि देश के कुल ग्रामीण जनसंख्या में दोस्तों अगर उत्तर प्रदेश देखा जाए तो देश में दोस्तों प्रथम स्थान रखता है ग्रामीण क्षेत्र के हिसाब से अट्ठारह दशमलव छः तीन परसेंट जो उसकी जनसंख्या है वो आपकी ग्रामीण एरिया में मतलब ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है। यही दोस्तों मैं आपको बताऊं कि एक अन्य इसका महत्वपूर्ण बिंदु, अन्य महत्वपूर्ण बिंदु क्या है कि अगर हम बात करें शहरी जनसंख्या के हिसाब से दोस्तों तो महाराष्ट्र के बाद में मतलब पहले नंबर पे महाराष्ट्र, दूसरे नंबर में आपका उत्तर प्रदेश आता है, जो कि शहरी जनसंख्या के हिसाब से वहाँ पर जनसंख्या निवास करती है, ये सेकंड उसका प्लेस रहता है। अब बात करें दोस्तों कि 2001 से 2011 तक कितनी जनसंख्या में वृद्धि हुई है, तो आपके सामने ये भी डेटा यहाँ पर मैंने यहाँ पर अच्छे रूप से देने की कोशिश की है। तीन करोड़ छत्तीस लाख चौदह हज़ार चार सौ बीस दोस्तों ये जनसंख्या में वृद्धि हुई थी, आपकी कुल दशकीय वृद्धि थी दोस्तों। अगर बात करें दोस्तों कि हम लोग परसेंटेज में अगर देखें इसकी बात तो बीस दशमलव दो तीन परसेंट से, और अगर वार्षिक वृद्धि दर देखी जाए तो एक दशमलव आठ पाँच परसेंट थी दोस्तों। ये आपका इम्पॉर्टेंट डेटा है जो मैंने हाईलाइट करके आपको दिखाया है। यदि बात करें दोस्तों अगली इंपॉर्टेंट बिंदु की, तो अगला जो बिंदु बनता है दोस्तों वो आपका बनता है, मैं सिर्फ दोस्तों वही बिंदु आपको बताऊंगा जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। मैंने यहाँ डेटा आपको पूरा दे दिया है, आप चाहें वीडियो को बाद में रिमाइंड करके, स्लो करके, तेज करके, जैसे भी आपकी इच्छा हो आप देख सकते हैं, अपने आप चीज़ों को समझ सकते हैं। लेकिन मैं आपको सिर्फ वही बिंदु बताने की कोशिश करूंगा जो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये पॉइंट भी दोस्तों आपका बनना बन जाता है कि दशकीय वृद्धि दर में दोस्तों अगर हम सभी राज्यों में देखें तो क्या स्थान है, तो पंद्रहवां दोस्तों स्थान है आपके उत्तर प्रदेश का। और ये प्रश्न बन भी चुका है कि औसत जनघनत्व अगर 2011 की जनगणना के हिसाब से यूपी का देखा जाए तो आठ सौ उनतीस दोस्तों प्रति व्यक्ति आपका, सॉरी दोस्तों प्रति वर्ग किलोमीटर रहता है, मतलब आठ सौ उनतीस व्यक्ति एक किलोमीटर में आते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं हम लोग अगले अपने इम्पॉर्टेंट फैक्ट के ऊपर कि जनघनत्व अगर देखा जाए दोस्तों, कि अगर हम जनघनत्व की बात करें सभी राज्यों के हिसाब से तो नौवां इसका स्थान है। अगर हम लिंगानुपात 2011 की जनगणना, मतलब 2011 की जनगणना के हिसाब से लिंगानुपात की बात करें तो एवरेज जो दोस्तों इसका रेशियो रहेगा वो दोस्तों आपका रहेगा एक हज़ार पुरुषों पर दोस्तों 912 महिलाएं। ये भी डेटा आपका इम्पॉर्टेंट है। अगर बात करें दोस्तों कि आपकी अनुसूचित जातियों में लिंगानुपात तो दोस्तों 907 है, अनुसूचित जनजातियों का जो लिंगानुपात है वो नौ सौ इक्यावन है। अगर हम बात करें लिंगानुपात में दोस्तों सभी राज्यों के हिसाब से तो आपका छब्बीसवां स्थान रखता है आपका उत्तर प्रदेश दोस्तों। अगर अगले डेटा की ओर बढ़े हम दोस्तों तो अगला डेटा आपका जो बन जाता है वो दोस्तों बनता है, ये भी आपके एग्जामिनेशन बनने लायक डेटा है कि जीरो से छः वर्ष की जो आयु के दोस्तों बच्चे हैं उनका दोस्तों लिंगानुपात 902, मतलब 902 लड़कियों पर 1000, 1000 लड़कों पर 902 लड़कियां। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं साक्षरता की कि कितना लिटरेसी रेट दोस्तों क्या है। तो लिटरेसी रेट दोस्तों 67.72 आपका लिटरेसी रेट है दोस्तों उत्तर प्रदेश का, ये भी महत्वपूर्ण बिंदु है। अगर हम बात करें दोस्तों आपके पुरुष व महिला साक्षरता दोनों की अलग-अलग तरह से हम सेपरेट अगर बात करें तो आप देख सकते हैं कि पुरुष आपका दोस्तों अगर हम मेल की बात करें 77.3 है दोस्तों, और यदि हम फीमेल की बात करें दोस्तों तो आपका दोस्तों 57.2 रहता है दोस्तों। ये महत्वपूर्ण बिंदु है दोस्तों, कृपया याद रखें। अगर हम बात करें दोस्तों कि साक्षरता में सभी राज्यों में दोस्तों जो स्थान रखता है आपका 2011 के हिसाब से दोस्तों, ये दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा आई थिंक गलत यहाँ पर मिसप्रिंट हो गया है। ठीक है दोस्तों, अगली बात करूँ अगर दोस्तों कि अगर हम मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करूँ कि आपका सर्वाधिक और कम जिले, यहाँ से प्रश्न दोस्तों आपका बहुत ज़्यादा बन रहा है। अब ट्रेंड में ये क्वेश्चंस बन रहे हैं तो आप समझिए दोस्तों कि यदि हम बात करें सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला दोस्तों आपका कौन सा है तो वो इलाहाबाद है, और अगर हम बात करें सबसे कम जनसंख्या तो महोबा। अगर जनघनत्व के हिसाब से दोस्तों देखें, मतलब वो तो हमने जनसंख्या के हिसाब से देखा, अब हम जनघनत्व के हिसाब से देखते हैं। जनघनत्व के हिसाब से दोस्तों आपका जो गाजियाबाद है वहाँ पर जनघनत्व सबसे ज़्यादा है, और ललितपुर आपका सबसे कम जनघनत्व वाला दोस्तों जिला है। अगर हम बात करें कि साक्षरता के हिसाब से, तो ये प्रश्न दोस्तों आपका बन चुका है कि साक्षरता के हिसाब से सर्वाधिक जो साक्षरता वाला जिला है वो उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है, तो दोस्तों गौतम बुद्ध नगर दोस्तों याद रखिए ये आपका सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट जहाँ पर है दोस्तों, साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है वो गौतम बुद्ध नगर की है। सबसे कम की बात करें तो आपका श्रावस्ती सबसे कम साक्षरता दर में आता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब अगर हम बात करें दोस्तों अपने अगले पॉइंट की, अगर हम महिला साक्षरता दर के आधार पर देखें दोस्तों तो आपकी सबसे ज़्यादा कानपुर में महिला साक्षरता दर है, सबसे कम दोस्तों श्रावस्ती में है। और यदि हम पुरुष की बात करें तो गौतम बुद्ध नगर आपका पुरुष साक्षरता दर के हिसाब से भी सबसे आगे है दोस्तों, पॉइंट ज़ीरो सिक्स परसेंट और आपका श्रावस्ती सबसे कम साक्षरता दर, पुरुष अगर साक्षरता के हिसाब से देखें तो सबसे कम दोस्तों श्रावस्ती आता है आपका। ठीक है दोस्तों, ये दोस्तों महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो मैंने आपको बताने की कोशिश की। अगर लिंगानुपात की बात की जाए तो यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना है। सबसे ज़्यादा लिंगानुपात किस जिले का है दोस्तों उत्तर प्रदेश में? तो जौनपुर जिले का एक हज़ार चौबीस और गौतम बुद्ध नगर का दोस्तों सबसे कम लिंगानुपात आठ सौ इक्यावन है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों कि आपके सर्वाधिक जनसंख्या के हिसाब से या फिर न्यूनतम जनसंख्या के हिसाब से, जनघनत्व के हिसाब से, साक्षरता के हिसाब से दोस्तों मैंने अलग-अलग डेटा को आपके एक सीक्वेंस में, क्योंकि टॉप फाइव मैंने जो है डिस्ट्रिक्ट को, मतलब सबसे जो आगे के पाँच ज़िले हैं आपके, वो घटते क्रम में हो या बढ़ते क्रम में हो, जैसा भी होगा यूज के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर आपके सामने प्रदर्शित करने की कोशिश की है। और यहाँ से प्रश्न दोस्तों बन जाते हैं। आप ज़रूरी नहीं कि आप टॉप फाइव ही याद रखें, लेकिन कम से कम शुरू के दो याद रखने की कोशिश कीजिए कि आपका सर्वाधिक जनसंख्या दोस्तों अभी मैंने बताया इलाहाबाद का है, उसके बाद दोस्तों मुरादाबाद, गाजियाबाद, आजमगढ़, फिर आपका लखनऊ। तो ये आपके टॉप फाइव हो गए। अगर हम कम की बात करें दोस्तों तो आपका महोबा सबसे कम है, फिर चित्रकूट, फिर हमीरपुर, फिर श्रावस्ती, फिर ललितपुर। इसी तरह से आपके ये पूरा डेटा दिया हुआ है जो कि महत्वपूर्ण डेटा है, आप इसको बाद में अपने हिसाब से भी देख सकते हैं। अब बात करें दोस्तों यहाँ पर साक्षरता दर के हिसाब से, तो दोस्तों न्यूनतम साक्षरता दर मैंने जो महिला की, ये सब मैं आपको भी बता चुका हूँ। मैंने शॉर्ट में बताया, इन शॉर्ट में मैंने ऊपर पहला निचोड़ आपको दिखाया। अब ये दोस्तों डिटेल डेटा भी है जो आप इधर उधर आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप सिर्फ इस वीडियो को अच्छे तरह से दो से तीन बार आप देखते हैं तो यकीन मानिए कि आपका 2011 जनगणना उत्तर प्रदेश से कोई भी प्रश्न बाहर से नहीं जाएगा। और मित्रों वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि अभी मैंने जो इम्पोर्टेंट सीरीज़ जो आपकी है उसको जो मैं लेकर के आया हूँ दोस्तों, यकीन मानिए कि उस सीरीज़ को एक बार हल करने के बाद, एक बार देख लेने के बाद आपके पास कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा इस टॉपिक से संबंधित। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहूँगा कि अगर कुल ग्रामीण जनसंख्या, जैसा मैंने बताया कि ग्रामीण जनसंख्या उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा है, वहाँ पर निवास लोग जो करते हैं वो उत्तर प्रदेश में ग्रामीण क्षेत्र में सबसे ज़्यादा करने के हिसाब से अगर हम भारत के हिसाब से देखें तो यूपी का पहला स्थान है, तो वो आपका 77.73% है। और यदि हम नगरीय की बात करें तो ये आपका 22.27। ये दोस्तों परसेंटेज में जो डेटा गिवन है ये इंपॉर्टेंट है, आपसे ये ज़रूर पूछता है। अब आते हैं दोस्तों अपने प्रश्नों की श्रृंखला के ऊपर, और यदि दोस्तों ये श्रृंखला आपको प्रश्नों की अच्छी लग जाए तो आपसे मेरा निवेदन है कि वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों। बस आपका दोस्तों एक लाइक और शेयर मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। यदि आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब भी करें, क्योंकि वो वो भी मेरे लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कृपया साथ दें मेरा। तो दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं आपकी श्रृंखला की तरफ।
दोस्तों पहली श्रृंखला आपकी बनती है कि उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जनपद दोस्तों कौन सा है दोस्तों। तो दोस्तों आपके ऑप्शन ऑप्शन ए है दोस्तों Sonbhadra, option B Lakhimpur Kheri, option C Sitapur या ऑप्शन डी हरदोई। तो दोस्तों आपको बता दें कि यदि अधिकतम क्षेत्रफल की बात की जाए तो दोस्तों आपका लखीमपुर खीरी का स्थान आता है दोस्तों, तो आपका सही ऑप्शन लखीमपुर खीरी हो जाएगा दोस्तों। और उत्तर प्रदेश में जो कि सबसे अधिकतम क्षेत्रफल वाला जिला है। और आप देख सकते हैं कि UPPCS 2005 के एग्जामिनेशन में दोस्तों ये पूछा हुआ प्रश्न है। तो दोस्तों इसी तरीके से मैं अलग-अलग महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज ये आपके सामने रखने वाला हूँ। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे देखें अगर नेक्स्ट क्वेश्चन कि 2011 के अनुसार प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर दोस्तों कितनी है। तो अभी अभी मैंने आपको बताया था कि पुरुष साक्षरता दर दोस्तों आप देख भी सकते हैं 77.3 आपका 77.3 दोस्तों ये परसेंट आपका डेटा है आपका उत्तर प्रदेश का साक्षरता दर पुरुष का। अगर अगली बात करूं दोस्तों, अगला आपका बन जाता है कि जनगणना 2001 के अनुसार निम्न में से कौन सर्वाधिक साक्षर हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका बन जाता है वो आपका जैन, मतलब जैनिज्म जो कैटेगरी है, जैन कैटेगरी है, वो आपकी जनगणना के हिसाब से सबसे ज़्यादा साक्षर जन जो है कैटेगरी में आती है। यदि हम बात करें दोस्तों, आपके देख सकते हैं कि यूपी पीसीएस जे का दोस्तों, ये यूपी पीसीएस जे 2013 का आया हुआ प्रश्न है दोस्तों कि यू 2011 के अनुसार राज्य में शिशु लिंगानुपात कितना है। तो 914, 902, 927 या 940। तो दोस्तों आपका 902 अभी अभी मैंने आपको बताया था, ये आपका शिशु लिंगानुपात है। तो मित्रों जितने भी प्रश्न की श्रृंखला मैं लेकर के आया हूँ ये अपने आप में महत्वपूर्ण है, और जो भी मैंने डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन पीछे दी हुई है आप वीडियो को रिवाइंड करके उसको एक बार ज़रूर अपने शब्दों में कोशिश करिए कि आप उससे हेल्प लेकर के अपने शब्दों में ज़रूर बना करके एक बार समझें, क्योंकि प्रश्न ज़रूर बनते हैं। एग्जाम्पल आपके सामने है, प्रमाण आपके सामने है, आप देख सकते हैं कि अल इतने बड़े और हाई लेवल के एग्जामिनेशंस में भी यहाँ से प्रश्न बने हैं, तो ज़रूर संभावना है दोस्तों। अगला प्रश्न देखें, अगला प्रश्न क्या बनता है कि 2011 के अनुसार राज्य में महिला आबादी, आबादी कुल आबादी का दोस्तों कितना प्रतिशत है, ये भी यूपी मेंस में पूछा गया है। तो दोस्तों यदि बात करें आपके उत्तर की तो 48% आपका सही उत्तर हो जाएगा कि महिला आबादी आपकी कुल आबादी का 48% है। अगला प्रश्न अगर देखा जाए, अगला प्रश्न क्या है, उत्तर प्रदेश में लिंग अनुपात का विभेद सर्वाधिक रूप से कहाँ पर, मतलब कब घटा है दोस्तों, ये प्रश्न आपका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि कौन से साल के बीच में आपका लिंग अनुपात में सबसे ज़्यादा मतलब एक विभिन्नता देखी गई है। तो दोस्तों आप ऑप्शंस देखें, इकसठ से इकहत्तर के बीच में, या इकहत्तर से इक्यासी, या फिर इक्यासी से इक्यानबे, या इक्यानबे से एक के बीच में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका उन्नीस से दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001। आगे बढ़ें तो आगे आप देख सकते हैं कि प्रदेश में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि पर दर अधिकतम थी। तो दोस्तों ऑप्शन आपका ये 1900 दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा एक मिनट दोस्तों 1961 है ये, ये 1961 से इकहत्तर है दोस्तों, और 1971 से इक्यासी, इक्यासी से इक्यानवे, या फिर आपका 1991 से 2001। तो दोस्तों सही उत्तर की ओर अगर हम बढ़ें तो ऑप्शन आपका डी दोस्तों सही हो जाएगा। 1991 से 2001 के बीच में दोस्तों दशकीय वृद्धि जो दर थी वो सबसे ज़्यादा थी। अगर बात करें अगले प्रश्न की ओर, अगला प्रश्न आपका बनता है कि प्रदेश की जनसंख्या में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दोस्तों कब हुई थी। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये आप जान सकते हैं। अभी अभी मैंने दोस्तों इस प्रश्न को अभी मैंने ऊपर सेवेंथ नंबर यही प्रश्न है, और उसके बाद दोस्तों आप ध्यान से देख सकते हैं कि प्रश्न हमेशा इधर उधर से ही थोड़ा बहुत चेंजिंग के साथ पूछ लिए जाते हैं। आप देख सकते हैं आपके सामने कि ये यूपी पीसीएस 2002 में पूछा गया, वही प्रश्न थोड़ा सा दोस्तों चेंज करते हुए आपके 2006 की यूपी मुख्य परीक्षा में पूछा गया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका सही ऑप्शन अभी मैंने बताया सी हो जाएगा इक्यानवे से एक के बीच में। अगला प्रश्न अगर देखें 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में एसटी की सर्वाधिक जो सांद्रता है, मतलब जनसंख्या या कहाँ पर दोस्तों पाई जाती है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका सोनभद्र जिला जो है दोस्तों वहाँ पर एसटी की सर्वाधिक उत्तर प्रदेश में आपके पाई जाती है जनसंख्या एसटी कास्ट की। अगर बढ़ें अगले प्रश्न की ओर, 2011 के अनुसार केवल निगम क्षेत्र में 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों का दोस्तों सही क्रम अगर हम माने तो ऑप्शन आपका कानपुर, लखनऊ, गाजियाबाद, आगरा, या फिर कानपुर, लखनऊ, आगरा, वाराणसी, लखनऊ, कानपुर, गाजियाबाद, आगरा, या लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, आगरा। तो दोस्तों आपको बताऊं अगर मैं कि आपका जो उत्तर होगा दोस्तों वो दोस्तों आपका लखनऊ, कानपुर, गाजियाबाद और फिर आगरा, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ें तो आगे आपका प्रश्न बनता है कि 2011 के अनुसार निम्न में सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला दोस्तों कौन सा है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि आपका गाजियाबाद दोस्तों आपने भी देखा भी था कि सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला है। अगर बढ़ें आगे की तरफ तो आगे आपका प्रश्न बनता है 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला या पुरुष का अनुपात, मतलब दोस्तों यहाँ पर शब्द को बदलते हुए लिंगानुपात को थोड़ा सा अलग शब्दों में महिला या पुरुष अनुपात पूछ लिया गया है। तो दोस्तों आपको बता दें कि आपका सही उत्तर दोस्तों आपने अभी अभी मैंने आपको बताया था 2011 के अनुसार 912 महिलाएं आपकी 1000 पुरुषों के अनुसार, मतलब अगर कंपेयर करें तो 1000 पुरुषों पर 912 महिलाएं आती हैं। तो दोस्तों यही उत्तर है आपका। अगला बढ़ें अगर हम, तो अगला प्रश्न बनता है 2011 के अनुसार सर्वाधिक नगरीय आबादी दोस्तों किस जनपद की है? तो आपका प्रश्न का उत्तर क्या होगा आप बताने का कोशिश करें। तो दोस्तों ऑप्शन लखनऊ, गाजियाबाद, कानपुर, गौतम बुद्ध नगर। तो आपका सही ऑप्शन दोस्तों मित्रों हो जाएगा गाजियाबाद, आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। अगर बात करें दोस्तों अगले प्रश्न की, अगला प्रश्न आपका क्या बनता है कि 2011 के अनुसार जनसंख्या में किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में दोस्तों तीसरा स्थान है? तो मित्रों आपको बताऊं मैं कि आपका सही उत्तर दोस्तों क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। जो सिख दोस्तों कम्युनिटी है, सिख समुदाय आपका तीसरा स्थान रखता है उत्तर प्रदेश में। आगे बढ़ें कि 2011 के अनुसार उच्चतम साक्षरता दोस्तों किसकी है दोस्तों? तो मैं आपको बताऊं, वैसे तो मैंने आपको बताया गौतम बुद्ध नगर की है दोस्तों, लेकिन आपके ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो कानपुर नगर दोस्तों आपका आगे जाता है आपके प्रश्न के अनुसार, और ये यूडीए प्री के एग्जाम में आपका पूछा गया प्रश्न है 2014 में। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ें, आगे आते हैं 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला, मैंने अभी अभी आपको बता दिया। देखो देखिए देखिए दोस्तों कि आपका गौतम बुद्ध नगर दोस्तों आपका सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है दोस्तों। मित्रों यदि वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें यदि अभी आपने नहीं किया है। आगे बढ़ें तो आगे दोस्तों बढ़ते हैं कि आगे आपका प्रश्न आता है 2011 के अनुसार सर्वाधिक औसत साक्षरता वाले निम्न चार जिलों का सही अवरोही क्रम। इसीलिए मित्रों मैंने आपको टॉप फाइव, अभी आपने ऊपर देखा कि मैंने टॉप फाइव का एक सीरीज एक आपको आपके सामने रखा था, तो दोस्तों वो उसका रीज़न यही था कि ऐसे प्रश्न भी आपके बन जाते हैं। और आप देख सकते हैं कि बहुत पुराना प्रश्न नहीं है, 2017 के पीसीएस के मेंस एग्जाम में दोस्तों ये प्रश्न आया हुआ है। तो एक इंपॉर्टेंट लेवल है, हायर लेवल एग्जामिनेशन का पेपर है, तो आप देख सकते हैं। बात करें अगर इसके सही उत्तर की दोस्तों, तो सही उत्तर आपका बनता है ऑप्शन बी दोस्तों। जैसा मैंने आपको बताया, सबसे इसे अवरोही क्रम मतलब सबसे पहले गौतम बुद्ध नगर जो कि सबसे ऊपर आता है, फिर कानपुर नगर आपका दोस्तों जो कि सेकंड नंबर पर, फिर औरैया और उसके बाद में इटावा। ठीक है मित्रों, आगे बढ़ें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाले सही जिलों का सर्वाधिक साक्षरता वाले दोस्तों यहाँ ध्यान दीजिए दोस्तों, एक बात और ध्यान दीजिए, देखिए प्रश्न किस तरह से बनते हैं, कितना हल्का सा अंतर करते हुए प्रश्न में देखिए आपके प्रश्न को बदल दिया जाता है। देखिए यहाँ पर औसत साक्षरता दोस्तों है, ठीक है मित्रों, और उसी प्रश्न को बिल्कुल उसी तरह से पूछते हुए आपके सामने मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर इस बार पूछा गया है सर्वाधिक साक्षरता।
देख लीजिए, वही ऑप्शंस हैं, वही क्वेश्चन है आपके, वो पूछा गया था आपके दोस्तों। आप देख सकते हैं 2017 पीसीएस में मेंस में ये आपका 2012 में दोस्तों पूछा गया है, वही प्रश्न वही तरीका। अगर बात करें दोस्तों इसके उत्तर की, तो उत्तर दोस्तों इसका सही हो जाएगा आपका, सेम उत्तर सही हो जाएगा, गौतम बुद्ध नगर, कानपुर नगर, औरैया और इटावा। बात करें अगले प्रश्न की, अगला प्रश्न क्या बनता है कि न्यूनतम, सॉरी दोस्तों, जनगणना 2011 के अनुसार निम्न कथनों में से कौन से सही हैं? तो ये दोस्तों आपका पीपीसीएस मेन 2012 में दोस्तों ये प्रश्न पूछा गया है। और मैं आपको बताऊं दोस्तों कि पहले ऑप्शंस की बात करें, न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला श्रावस्ती है दोस्तों। हमें बताना है कि हमारा प्रश्न का जो उत्तर है वो कौन सा दोस्तों सही है। तो अभी आप देखिए क्या आप यहाँ पर सही रखते हैं, देखते हैं। न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला आपका श्रावस्ती और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला देवरिया, आपका न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला ललितपुर दोस्तों, और नगर निगम के क्षेत्र की जनसंख्या के आधार पर राज्य का सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर कौन सा है? ठीक है दोस्तों, आप सॉरी दोस्तों, सर्वाधिक जनसंख्या वाला नगर कानपुर है दोस्तों। ये आपके चार बिंदु यहाँ दिए हैं। अब दोस्तों सही का चयन हमको करना है और सही अगर हम देखें तो एक दो, एक तीन, दो चार या फिर आपका तीन चार। तो मित्रों अगर हम देखें तो मैंने आपको बताया था कि न्यूनतम साक्षरता दर सबसे ज़्यादा गौतम बुद्ध नगर, सबसे कम श्रावस्ती, तो पहला आपका दोस्तों सही हो जाएगा। अब सर्वाधिक लिंगानुपात दोस्तों आपका देवरिया का दोस्तों बिल्कुल नहीं है। न्यूनतम जनघनत्व दोस्तों ललितपुर का है और न्यून नगर निगम के क्षेत्र की जनसंख्या के आधार पर राज्य का सर्वाधिक नगर जनसंख्या वाला नगर कानपुर दोस्तों ये भी नहीं है। तो आपका ऑप्शन दोस्तों सही कौन सा हो जाएगा? आप देखते हैं एक और तीन, मतलब ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अब बात करें 2011 के अनुसार राज्य में 1000 बालकों पर बालिका जो शिशुओं की संख्या है वो कितने हैं? लोअर प्री, ये लोअर प्री का जो है आपके पीसीएस एग्जामिनेशन का पेपर में पूछा गया प्रश्न है। और अगर सही उत्तर की बात करें तो 902, अभी अभी मैंने आपको इसके पहले भी ये बताया था कि 902 बालिकाएं आती हैं आपके 1000 बालकों पर, जो कि इम्पॉर्टेंट फैक्ट है। अगली बात करें 2001 से 2011 की अवधि में प्रदेश में जनसंख्या वृद्धि दर दोस्तों क्या रही है, तो आप देख सकते हैं कि वृद्धि दर की अगर बात करें, अभी मैंने आपको बताया था बीस दशमलव दोस्तों दो दो आपकी ये रही है जनसंख्या वृद्धि दर। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका बन जाता है, क्या 2011 के अनुसार जनसंख्या के घटते क्रम में दोस्तों जिलों को व्यवस्थित करना है। आपके ऑप्शंस यहाँ पर दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं, इलाहाबाद, गाजियाबाद, मुरादाबाद या लखनऊ। अब दोस्तों क्या करना है आपको, आपको करना यह है कि घटते क्रम में जनसंख्या के अनुसार घटते क्रम में हमें जिलों को व्यवस्थित करना है। अगर ऑप्शंस आप देखें तो सबसे पहले आप देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पर कि आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, उसके पहले हम देख लेते हैं कि आपका क्रम क्या बनता है। दोस्तों यदि हम बात करें सबसे पहले आपका इलाहाबाद दोस्तों आ जाएगा, ये तो पहले ही नंबर पर रहेगा, ठीक है। उसके बाद आपका दोस्तों मुरादाबाद आ जाएगा, फिर दोस्तों आपका आ जाएगा गाजियाबाद, और उसके बाद दोस्तों आ जाएगा ये, मतलब आपका क्रम बन गया दोस्तों कौन सा बन जाएगा तो एक तीन दो चार, मतलब ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका ए दोस्तों यहाँ पर सही हो जाएगा। प्रश्न अगला देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है दोस्तों कि 2011 के अनुसार किस जिले में साक्षरता उच्चतम है? ये तीसरी बार रिपीट हुआ है। और दोस्तों आप देख सकते हैं अलग अलग एग्जामिनेशन में पूछा प्रश्न है। गौतम बुद्ध नगर दोस्तों इसका सही उत्तर है दोस्तों। अगर बात करें अगले प्रश्न की, अगला प्रश्न बनता है 2011 के अनुसार निम्न में से क्या सही नहीं है? अगर बात करें कौन सा सही नहीं है, यहाँ देश की जनसंख्या का साढ़े सोलह प्रतिशत निवास करता है, यहाँ देश के सर्वाधिक बच्चे पाए जाते हैं, या फिर दोस्तों अगर बात करें अगला प्रश्न देखें, सॉरी दोस्तों ऑप्शन, इसकी दशकीय वृद्धि सत्रह दशमलव सात प्रतिशत है तथा इसका लिंगानुपात नौ सौ बारह है। तो दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर दोस्तों जो सी है वो दोस्तों यहाँ पर गलत हो जाएगा, आपका ये गलत प्रश्न, इसका मतलब जो सही उत्तर है वो आपका यही हो जाएगा सत्रह दशमलव सात दोस्तों इसकी दस की वृद्धि नहीं है दोस्तों। अगर बात करें हम आगे की तरफ बढ़ते हुए अगला प्रश्न दोस्तों, तो सॉरी दोस्तों एक प्रश्न थोड़ा मिस हो गया यहाँ पर, कोई बात नहीं, आते हैं अगले प्रश्न पर। 2011 के अनुसार प्रदेश के किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता दर है? तो अभी मैंने आपको महिला साक्षरता दर के बारे में भी बताया था दोस्तों, लेकिन चूंकि ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमें लाना है तो हम देख सकते हैं कि रामपुर में आपकी सबसे कम महिला साक्षरता दर है। अगर हम बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न बनता है निम्न में से कौन जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद है? तो आपके ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अभी मैंने आपको बताया था कि इलाहाबाद आपका सबसे बड़ा जनपद है जो कि जनसंख्या में पहला स्थान रखता है। अगर बात करें अगले प्रश्न की, अगला प्रश्न आपका बनता है कि जनसंख्या 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता दर। दोस्तों आप देखिए पीसीएस के मेंस में 11 और 12 दोनों में पूछा हुआ प्रश्न है, गौतम बुद्ध नगर आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। मित्रों आप देख सकते हैं ये क्वेश्चंस रिपीट इसलिए हुए हैं, ये मत सोचिए कि एक ही प्रश्नों को बार बार रिपीट किया गया है, प्रश्न इसलिए रिपीट हुए हैं क्योंकि अलग अलग माध्यम में, अलग अलग एग्जामिनेशंस में या अलग अलग साल ये प्रश्न पूछे गए हैं। अगला प्रश्न देखो तो अगला प्रश्न आपका बनता है कि जनसंख्या, सॉरी दोस्तों जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला जो जिला आपका है वो कौन सा है दोस्तों? सो चित्रकूट, हमीरपुर, महोबा, श्रावस्ती। तो दोस्तों आपका महोबा सही हो जाएगा, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न अगर देखा जाए दोस्तों, अगला प्रश्न आपका है कि जनसं जनगणना 2011 के अनुसार राज्य में 10 लाख ही नगरों की संख्या, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों है। और आप देख सकते हैं लोअर, ये प्री एग्जामिनेशन में आया है LOWER PCS के, कि ऐसी कि मतलब कितने नगर आपके 2011 जनगणना के अनुसार थे राज्य में जो कि 10 लाख की जनसंख्या या उससे ज़्यादा रखते थे। तो दोस्तों आपकी सही उत्तर की अगर बात करें, सही उत्तर सात हो जाएगा। सात ऐसे नगर थे उस समय जो 10 लाख की जनसंख्या, मतलब जिन्हें 10 लाख ही कहा गया। अगर बात करें अगले प्रश्न की, तो अगला प्रश्न हमारा है कि 2011 के अनुसार निम्न में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है। तो ये प्रश्न मैं आपको बता चुका हूँ, ये आपका महोबा है दोस्तों, जो सबसे कम जनसंख्या वाला जिला है दोस्तों उत्तर प्रदेश का। तो मित्रों यहाँ पर ये श्रृंखला यहीं समाप्त होती है। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो मित्रों आपसे निवेदन है, प्लीज़ वीडियो को शेयर करना ना भूलें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को टच करें। मित्रों आपका एक सब्सक्रिप्शन, आपका एक लाइक या शेयर मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। ये मुझे मोटिवेट भी करता है, मुझे प्रेरणा देता है कि मैं अगला और इम्पॉर्टेंट वीडियो बनाऊं या महत्वपूर्ण टॉपिक आपके लिए लेकर के आऊं। तो मित्रों आपसे निवेदन है, कृपया मेरी मेरा सहयोग करें और अपना पूरा सपोर्ट दें। यदि आपको किसी भी टॉपिक से संबंधित कोई अन्य जो है आप चाहते हैं कि मैं उस पर वीडियो बनाऊं, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं उस पर भी वीडियो बनाऊं। तो तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।